मिल जाए। मलेशिया में लाइफ फाउंडेशन क्रैशलैंड से स्पेस शटल के रूप में खुलने वाली किसी भी अपडेट फिल्म को याद न करें। चिकित्सक घटनास्थल पर पहुँचते हैं और एक जीवित व्यक्ति, अंतरिक्ष यात्री J J Jameson three, Chris O'Hara. Jameson को एक एंबुलेंस में लाया जाता है, जहां कोई चीज जो उस पर लगी है, वह जिंदा हो जाती है और वाहन के अंदर के लोगों पर हमला करती है, जिससे वह पलट जाती है और दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। एक ईएमटी मिशेल ली मलबे से बाहर निकलती है, जो अब सहजीवन के रूप में जानी जाने वाली विदेशी इकाई की मेजबानी कर रही है। सैन फ्रांसिस्को में हमें reporter Eddie Brock, Tom Hardy से मिलवाया जाता है, जो अपने मंगेतर एनी वेंग, मिशेल विलियम्स नामक एक वकील के साथ रहता है, जो लाइफ फाउंडेशन और उसके CEO Carlton Drake, Riz Ahmed का प्रतिनिधित्व करने के लिए तैयार है। एडी अपने टीवी समाचार शोध एडी ब्रॉक रिपोर्ट के लिए प्रसिद्ध हैं, जहां वह दूसरों के साथ साझा करने के लिए खोजी कहानियों से गुजरते हैं। जब वह काम पर जाता है तो एडी के बॉस रॉन सेफस जोन्स उसे ड्रेक का साक्षात्कार करने के लिए भेजते हैं, लेकिन वह एडी से ड्रेक पर उसके काम के बारे में कोई सवाल नहीं करने के लिए कहता है। एनी वही पूछती है क्योंकि वह जानती है कि एडी को पतित किया जा सकता है, जिसने उसे न्यूयॉर्क से बाहर निकाल दिया। एडी को एनी के कंप्यूटर पर एक ईमेल मिलता है, जिसमें शटल क्रैश से होने वाली तीन पुष्ट मौतों के बारे में जानकारी होती है। उनके आदेशों के खिलाफ एडी अपने अंतरिक्ष यात्रा कार्यक्रम के बारे में ड्रेक का साक्षात्कार लेने जाता है, लेकिन फिर ऑफ स्क्रिप्ट चला जाता है और ड्रेक से मौतों के बारे में पूछना शुरू कर देता है और वह उनके लिए कैसे जिम्मेदार है। ड्रेक साक्षात्कार को छोटा कर देता है और एडी के बॉस ने उसे निकाल दिया। एनी को भी निकाल दिया जाता है और वह एडी के साथ संबंध तोड़ लेती है। वापस मलेशिया में ईएमटी एक स्थानीय बाजार में घूमता है और एक ईल खाना शुरू कर देता है। विक्रेता इसके लिए उसका पीछा करता है, इसलिए सहजीवन उसके हाथ के चारों ओर एक ब्लेड बनाता है और वह विक्रेता का गला काट देता है। आसपास के दर्शक प्रतिशोध में उस पर हमला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन सहजीवन क्विल्स जारी करता है जो उसके चारों ओर सभी को मारता है। ईएमटी तब एक बुजुर्ग महिला विकी इंग के पास जाता है और सहजीवन ईएमटी, जो अब मर चुका है, को छोड़ देता है और बूढ़ी औरत को पकड़ लेता है।
तथ्य के डेढ़ साल बाद ड्रेक योनियों पर परीक्षण चलाकर सहजीवों में अपनी परीक्षा के साथ आगे बढ़ रहा है। वह इसहाक जेरेड बैंकिंस नाम के एक विषय को संबोधित करता है, जिससे ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि वह किसी प्रकार या किसी अन्य की मानवता के लिए एक उल्लेखनीय उपक्रम कर रहा है। ड्रेक इसहाक के साथ कमरे में सहजीवन देता है और तत्व को अपने शरीर से आगे निकलने देता है। वह कुछ समय के लिए तब तक अच्छा दिखाई देता है जब तक कि वह कराहना शुरू नहीं कर देता है और सहजीवन इसहाक के वर्तमान में मृत शरीर को छोड़ देता है, जिससे उसके अंगों को निगल लिया जाता है। सैन फ्रांसिस्को में एडी वर्तमान में बेरोजगार और अकेला है, एक छोटे से गंदे कोंडो में रह रहा है। वह पास की एक दुकान में जाता है जहां वह प्रतिनिधि श्रीमती चेन, पेगी लू से परिचित है। हालांकि एडी देखता है कि उसे एक गुंडे सैम मदीना द्वारा लगातार उसके पैसे से वंचित किया जा रहा है और वह कोई नहीं बना सकता किसी तरह का अंतर। इसके बाद एडी अस्तित्व प्रतिष्ठान के एक शोधकर्ता डॉक्टर डोरा स्किर्थ, जेनी रिकॉर्ड के करीब आ गए, जो लोगों पर ड्रेक की परीक्षा से हैरान है। उसे ड्रेक का पता लगाने में एडी की मदद की जरूरत है, लेकिन वह नहीं आएगा क्योंकि वह अब इस बात की परवाह नहीं कर सकता कि मानव जाति पर क्या आफत आती है। एडी एनी के मचान पर उससे मिलने जाती है, बस यह पता लगाने के लिए कि वह अपनी नई प्रेमिका doctor Dan Lewis Reid Scott के साथ डेट से वापस आ रही है। जब वे सभी से अलग हो जाते हैं, एडी ने एनी से कबूल किया कि वह उसे याद करता है और वह ड्रेक को दोष देता है कि उसके साथ क्या हुआ। फिर भी एनी उसे बताती है कि यह उसका अपना मामला है कि वह लगभग असंभव स्थिति में घायल हो गया है। एडी ने बाद में स्किर्थ को अपने मुख्य लक्ष्य में कूदने के लिए कहा। स्किर्थ एडी को अस्तित्व प्रतिष्ठान के आधार शिविर में ले जाता है और उसे अंदर ले जाता है। एडी सहजीवन के हताहतों की घृणित प्रस्तुतियों की तस्वीरें लेता है। वह मारिया मेलोरा वाल्टर्स के रूप में रहने वाले लोगों में से एक को याद करता है, जो एडी के साथ अच्छी तरह से निपटता है। वह मारिया को उसके पीछे जाने के लिए उसे अपने सेल से बाहर निकालने का प्रयास करता है। उसके शरीर में सहजीवन उस बिंदु पर एडी पर खुद को हुक करता है और वह भाग जाता है। सुरक्षा अधिकारी एडी का पीछा करते हैं और ऐसा लगता है कि वर्तमान में उन्होंने ताकत और चतुराई में सुधार किया है, जिससे उन्हें दूर जाने की अनुमति मिल गई है। ड्रेक और उसके परिजन मारिया के शरीर को ढूंढते हैं और महसूस करते हैं कि एक सहजीव उदाहरण मुक्त चल रहा है।
ड्रेक स्किर्त को स्वीकार करता है कि एडी इसमें शामिल था और वह उसे एक सेल के अंदर दूसरे सहजीवन द्वारा मारे जाने के लिए पास करता है। ड्रेक तब उस समय एडी का पीछा करने के लिए रोलैंड ट्रीस, स्कॉट क्लाउडनेस द्वारा किराए पर लिए गए सेनानियों के एक समूह को भेजता है। एडी को असामान्य साइड इफ़ेक्ट का सामना करना पड़ता है। उसे अजीबोगरीब खाने के फैसलों की भूख है, उनमें जमे हुए आलू बच्चे और खराब मांस है, और उसे लगता है जैसे उसे बुखार है। इसी तरह उसे संबोधित करते हुए एक नीची, कर्कश आवाज़ सुनाई देने लगती है। वह एनी और डैन को उस शहर में पाता है, जहाँ वह दिखावा करता है कि अन्य लोगों के भोजन के दौरान वह कितना बर्बाद हो गया है, और फिर जीवित झींगा मछलियों को खाने के लिए एक लॉबस्टर टैंक में बैठा है। एनी और डैन को लगता है कि उन्हें एडी की मदद करनी चाहिए। डैन एडी का एक्सरे परीक्षण करता है, हालाँकि परीक्षण की पुनरावृत्ति एडी के दिमाग में एक दर्दनाक मोड़ का कारण बनती है। एक बार फिर घर वापस आने पर एडी पीड़ा में है, जब उसका पड़ोसी उसका संगीत अत्यधिक शोरगुल से बजाता है। एडी उसे इसे ठुकराने की सलाह देने जाता है और तब तक हंसा जाता है जब तक सहजीवी एडी के चेहरे को एक विशाल संरचना में बदल देता है और पड़ोसी तुरंत सहमत हो जाता है। इस तथ्य के कुछ मिनट बाद ट्रीसी और उसके गुंडे उसे पकड़ने के लिए एडी के घर में घुस जाते हैं। एडी हार मानने की कोशिश करता है, लेकिन सहजीवन की अलग योजना है। मर्क्स के हमले के रूप में एडी सहजीवन की सहायता से उन्हें स्वचालित रूप से बंद कर देता है। ट्रीसी ने इसे ड्रेक को इठलाने के लिए रिकॉर्ड किया, जो इस बात से चकित है कि एडी सहजीवन के लिए एक उपयुक्त समकक्ष है। एडी तब अपने कोंडों से बच निकलता है, क्योंकि अधिक व्यापारी दिखाई देने लगते हैं। एडी का शहर भर में पीछा किया जाता है, क्योंकि वह सवारी करने के लिए एक क्रूजर को ट्रैक करता है। सिम्बियोट ठगों को बाहर निकालने में उसकी सहायता करता है और इसके अलावा सड़कों पर आसानी से आगे बढ़ता है, जब तक कि ट्रीसी अपने वाहन से एडी से टकरा नहीं जाता। जैसे ही वह एडी की ओर बढ़ता है, सहजीवन एडी के पूरे शरीर को अभिभूत कर देता है, उसे विष में बदल देता है। इससे पहले कि टॉक्सिन ट्रीज को मार सके, दूसरा व्यापारी उस पर गोलियाँ चला देता है। टॉक्सिन अपना सिर काट लेता है और फिर पीछे हट जाता है।
Eddie एक बीकन के पास समाप्त होता है, जहाँ उसकी हड्डियाँ असाधारण रूप से ठीक हो जाती है। टॉक्सिन सहजीवी खुद को क्या कहता है? खुद Eddie को संबोधित करता है और कहता है कि वह एक असाधारण मेजबान है, हालाँकि एक आदमी के सिर को काटे हुए देखकर Eddie को अपमानित होना पड़ता है। टॉक्सिन Eddie को बताता है कि अगर उसकी कोई इच्छा है तो वह वास्तव में सिर्फ सहमति चाहता है। टॉक्सिन के रूप में Eddie अपने पुराने प्रमुख को ड्रेक के उल्लंघनों का प्रमाण देने के लिए अपने पिछले कामकाजी माहौल के उच्चतम बिंदु पर जाता है। जब कोई विमान ऊपर से गुजरता है तो वह लगभग छत से गिर जाता है और इसकी पुनरावृत्ति सहजीवन को परेशान करती है, लेकिन टॉक्सिन Eddie को पकड़ने में कामयाब हो जाता है, इससे पहले कि वह शहर के चारों ओर चीजों को हिलाता है। एक बार फिर सबूत छोड़ने के बाद Eddie छोड़ने की कोशिश करता है, सिर्फ दया के लिए उसे पाने की कोशिश करने के लिए। विष वापस लेने से पहले उन्हें बंद कर देता है। Eddie और एनी उसके मचान से जाने के बाद एक दूसरे के रूप में देखते हैं और देखते हैं कि यह एक अपराध स्थान है और वह अधिक सहायता के लिए उसे डैन के कार्यालय में ले जाती है। उसे पता चलता है कि Eddie के साथ कुछ गड़बड़ है। टॉक्सिन Eddie को एनी से बात करने की सलाह देता है क्योंकि टॉक्सिन ने वास्तव में उसकी सराहना करना शुरू कर दिया है। Eddie अपने पेंचअप के लिए माफी मांगता है, हालाँकि एनी उसे बताती है कि यह समय नहीं है। डैन Eddie पर एक और परीक्षण चलाता है और पता चलता है कि सहजीवन एक परजीवी है जिसे टॉक्सिन बिना बुलाए कर सकता है। डैन द्वारा Eddie को यह बताने के बाद कि वह और सहजीवन मूल रूप से एक दूसरे के जीवन को समाप्त कर रहे हैं, एनी एक उच्च पुनरावृत्ति को चालू करती है जिसके कारण सहजीवन को Eddie के शरीर से हटा दिया जाता है। Eddie के जाने के बाद टॉक्सिन झरोखों से निकल जाता है और वह अपने आप को एक छोटे कुत्ते में बंद कर लेता है। ट्रीस और उसके आदमी अंत में Eddie को ढूंढते हैं और उसे ड्रेक के पास ले जाते हैं। इस बीच बूढ़ी महिला पहले एक हवाई अड्डे पर जाती है और एक छोटे बच्चे को एक नए सहजीवन के रूप में उपयोग करने के लिए ट्रैक करती है। युवती सैन फ्रांसिस्को की ओर बढ़ती है और ड्रेक को ट्रैक करती है और सहजीवन तब ड्रेक के शरीर पर नियंत्रण कर लेता है।
सहजीवन के ठिकाने पर ड्रेक Eddie से सवाल करता है। ड्रेक में सहजीवन उसके शरीर के चारों ओर संरचनाओं का निर्माण करता है, जिसका नाम उपरोर है। Eddie को पता चलता है कि ड्रेक के एक बार फिर से अंतरिक्ष में जाने की संभावना है और लोगों को मेजबान के रूप में शामिल करने के लिए उन्हें पृथ्वी पर वापस ले जाने के लिए और सहजीवी मिलेंगे। ड्रेक सहजीवन के ठिकाने के बारे में Eddie की जांच करता है। ड्रेक में सहजीवी उसके शरीर के चारों ओर संरचना करता है, जिसका नाम मोब है। एनी को वह कुत्ता मिलता है जो टॉक्सिन को बढ़ावा दे रहा है और फिर वह अस्तित्व प्रतिष्ठान की ओर जाती है क्योंकि उसके पास वर्तमान में टॉक्सिन है, उसे शीटॉक्सिन बना रही है। एनी Eddie को मुक्त करने में मदद करती है और इसके अलावा ट्रीज के सिर को कुतरती है, जो उसे डराता है, और वह एक चुंबन के माध्यम से टॉक्सिन को Eddie के पास वापस ले जाती है। रॉकेट पर चढ़ने से पहले Eddie और टॉक्सिन ड्रेक और मॉब को ढूंढते हैं। दो पुरुष अपनी सहजीवन संरचनाओं का उपयोग करते हुए युद्ध करते हैं, जबकि एनी उन दोनों को परेशान करने के लिए पुनरावृत्ति करती है और सहजीवी को अपने मेजबानों को छोड़ने के लिए मजबूर करती है। ड्रेक उपरोअर को देखता है और खुद को फिर से जोड़ने का प्रयास करता है, हालांकि Eddie ने उसे किनारे से खारिज कर दिया। Eddie पिवोट्स और उपरोर द्वारा छेदा जाता है, जो तब उस बिंदु पर रॉकेट को शीट करता है क्योंकि यह उतारना शुरू करता है। टॉक्सिन Eddie को ट्रैक करता है और उस पर वापस हुक करता है, जिससे सूली पर चढ़ा हुआ घाव ठीक हो जाता है। वे तब रॉकेट पर कूदते हैं क्योंकि टॉक्सिन कट ईंधन लाइन को खोल देता है, जिससे रॉकेट में विस्फोट हो जाता है और ड्रेक और अप्रोअर जल जाते हैं। Eddie के पानी में गिरने के साथ ही रॉकेट से निकलने वाले फ्लेयर्स टॉक्सिन को स्पष्ट रूप से धूल को काटते हैं, बनाते हैं। कुछ ही समय में Eddie और एनी ने साथी के रूप में अपने रिश्ते को सुधार लिया लगता है। उन्होंने निर्दिष्ट किया कि उनके शो को वापस लाने और ड्रेक पर एक शो करने के लिए संपर्क किया जा रहा है, लेकिन जेल में किसी से मिलने के लिए उनके पास अलग-अलग विचार हैं। यह भी पता चला है कि टॉक्सिन अभी भी Eddie के अंदर है, लेकिन वह एनी से इस बारे में चुप रहता है। Eddie एक बुजुर्ग व्यक्ति स्टेन ली को छोड़ देता है और पकड़ लेता है, जो उससे आग्रह करता है कि वह जो प्यार करता है उसके लिए लड़ना न छोड़े। जहर भी आदमी के कुत्ते को खाना चाहता है।
एडी टॉक्सिन के साथ घूमता है और उसके लिए यह समझने की कोशिश करता है कि यह मानते हुए कि वे एक साथ रहेंगे कि वह किसी को भी नहीं खा सकता है जिसे वह चाहता है, और यह कि वे केवल बुरे लोगों को निशाना बना सकते हैं। वह मिसेस चेन की दुकान में जाता है और गुंडे उसे फिर से पैसे के लिए बधाई देने की कोशिश करते हैं। एडी टॉक्सिन में बदल जाता है और श्रीमती चेन के सामने गुंडे को खा जाता है। एडी टॉक्सिन से पूछते हैं कि उन्हें सीधे क्या करना चाहिए और वह जवाब देता है कि वे जो चाहे देखने के लिए धन्यवाद।
कर।
कृपया वीडियो को लाइक करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन अच्छा रहे।